तो अब हम इसकी वर्किंग की तरफ मूव करते हैं, ठीक है। तो मान लो आपका यहां लिखा हुआ है 12, क्या लिखा है यहां पे 12, और आपके जो केसेस है यहां लिखा हुआ है 11, यहां लिखा हुआ है 12, ठीक है। तो आपका सबसे पहले कंट्रोल कहां आया, स्विच के पास आया। यहां उसने देखा 12 पड़ा हुआ है, आपकी चॉइस क्या है, आपको 12 चाहिए, बहुत सारे ऑप्शंस में से आपको 12 चाहिए, तो सीधा यहां इस केस के पास आ जाएगा, ठीक है। और इसके बाद जितने भी स्टेटमेंट लिखी हैं आपने सारी एग्जीक्यूट हो जाएंगी। उसके बाद ब्रेक है, जैसे ही ब्रेक एग्जीक्यूट हुआ, ब्रेक एग्जीक्यूट होते ही आपका स्विच से बाहर, अगर इसके नीचे भी कोई स्टेटमेंट लिखी है तो वो एग्जीक्यूट हो जाएंगी। क्लियर है? अब एक केस लेते हैं, मान लो यहां पे है 13, क्या है यहां पे 13। तो सबसे पहले क्या हुआ, आपका कंट्रोल आया स्विच के पास, यहां पर उसने देखा 13, तो आपके पास बहुत सारे ऑप्शंस हैं, उसने 13 को ढूंढना स्टार्ट किया, ढूंढा तो कोई 13 अवेलेबल ही नहीं है, है नहीं है, तो कहां जाएगा कंट्रोल, बाहर नहीं। मैंने डिफॉल्ट लगा रखा है यहां पे, और मैंने आपको बताया था कि डिफॉल्ट कब एग्जीक्यूट होता है, जब आपके पास कोई चॉइसेस नहीं है, आपके पास जो चॉइस करिए वो आपके पास ऑप्शंस में ही नहीं है, तो आपका डिफॉल्ट एग्जीक्यूट होगा। तो आपका कंट्रोल आएगा यहां से सीधा यहां, इसके अंदर जितनी भी स्टेटमेंट लिखी है सारा एग्जीक्यूट हो जाएगा। तो इसके बाद तो कुछ है ही नहीं, चाहे अगर आप लास्ट में ब्रेक नहीं लगाते कोई तो कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, क्योंकि इसके नीचे कोई स्टेटमेंट्स ही नहीं है, कोई केसेस ही नहीं है। तो अब क्या होगा, सारी स्टेटमेंट एग्जीक्यूट हुई, फिर कंट्रोल बाहर स्विच से, और अगर इसके नीचे कोई स्टेटमेंट लिखी है तो वह एग्जीक्यूट हो जाएंगी। क्लियर है? अब एक केस और लेते हैं। मान लीजिए यहां आपने लगा रखा है 11 लगा दिया, क्या लगा दिया 11, और यहां आपने ब्रेक नहीं लगाया, ठीक है। तो अब क्या होगा, यहां आया स्विच में, स्विच में देखा उसने 11, तो 11 ऑप्शन के पास गया, तो कंट्रोल आ गया इस केस पे, ठीक है।
इसके अंदर जितनी भी स्टेटमेंट लिखी है सारी एग्जीक्यूट हो जाएंगी। अब आपने देखा कि हमने ब्रेक नहीं लिखा, ब्रेक नहीं लिखा तो अब क्या होगा, कहां जाएगा कंट्रोल? तो अब क्या होगा, अब नेक्स्ट केस भी एग्जीक्यूट हो जाएगा। तो इस केस में आएगा, इसके अंदर जितनी भी स्टेटमेंट लिखी है सारे एग्जीक्यूट हो जाएंगी। अब यहां आपने देखा ब्रेक है, अब इसे ब्रेक मिल गया। जैसे ही ब्रेक एग्जीक्यूट हुआ, ब्रेक एग्जीक्यूट होते ही आपका कंट्रोल बाहर, और इस स्विच से नीचे जितनी भी स्टेटमेंट लिखी है वो सारी एग्जीक्यूट हो जाएंगी। क्लियर है? अब हम एक और सिनेरियो लेते हैं जहां मेरी रिक्वायरमेंट है कि यूजर एक कैरेक्टर वैल्यू डाले। कौन डालेगा? यूजर एक कैरेक्टर वैल्यू डालेगा और उस कैरेक्टर वैल्यू पे डिसाइड होगा कि कौन सा केस एग्जीक्यूट होगा। मेरी रिक्वायरमेंट ये है कि अगर यूजर ए डाले तो ये वाला केस एग्जीक्यूट हो। मैंने ये सिंगल कोट्स में लिखा है क्योंकि कैरेक्टर को ऐसे ही रिप्रेजेंट करते हैं, यहाँ कोई कांस्टेंट आता है तो अगर आप कैरेक्टर लिखना चाहते हो तो सिंगल कोट्स में ए, और मैं चाहता हूं अगर वो डी डाले, क्या डाले? डी, तो ये वाला केस एग्जीक्यूट हो। ठीक है, तो यूजर से वैल्यू लेनी है मुझे, क्या लेनी है? वैल्यू। तो क्या लिखूं? स्कैन एफ परसेंटेज क्या? Percentage C M percent CH। Clear है? अब किसके बिहाफ पे डिसाइड हो रहा है कि कौन सा केस एग्जीक्यूट होगा? CH के बिहाफ पे डिसाइड हो रहा है कि इनमें से कौन सा केस एग्जीक्यूट होगा। तो यहां पे क्या आएगा? यहां पे CH आएगा, इसकी जगह आएगा CH, क्योंकि CH पे बिहाफ पे डिसाइड हो रहा है कि इनमें से कौन सा केस एग्जीक्यूट होगा। क्लियर है? अब मान लेते हैं यूजर ने B डाला, क्या डाला? B। तो कंट्रोल कहां जाएगा? कंट्रोल डिफॉल्ट के पास जाएगा। क्यों? क्योंकि B नाम का कोई केस ही नहीं है यहां पे, तो कंट्रोल सीधा डिफॉल्ट के पास जाएगा और डिफॉल्ट के बाद बाहर निकल जाएगा। क्लियर है? अब मान लेते हैं यूजर ने डाला D, क्या डाला? D। ऐसे डालना नहीं है, डालोगे तो आप ऐसे ही, मैंने तो बस रिप्रेजेंट किया ऐसे। ठीक है, अब सिंगल कोट में मत डालना यूजर से वैल्यू, सिंपल डी डालना।
तो कंट्रोल कहां जाएगा? कंट्रोल जाएगा डी वाले केस पे, ठीक है। इसके अंदर जितनी भी स्टेटमेंट्स लिखी हैं सारी एग्जीक्यूट हो जाएंगी। इसके बाद ब्रेक एग्जीक्यूट होगा और ब्रेक एग्जीक्यूट होते ही आपका कंट्रोल स्विच के बाहर और स्विच के नीचे जितनी जितनी भी स्टेटमेंट्स लिखी हैं सारी एग्जीक्यूट हो जाएंगी। क्लियर है?